Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का एक और new chapter, fresh chapter and बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 6, the property of sea water. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 1 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों यार, आपको मैं एक चीज बताना चाहूंगा और हर बार मैं लेक्चर के स्टार्ट में ये चीज बोलता हूं कि आप लोग आपका प्लेलिस्ट को जो है चेक कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे जो न्यू स्टूडेंट्स हैं शायद उनको पता नहीं होगा कि हमने बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी बना के खत्म कर दिए हैं। यानी कि आपका जो पूरा साइंस सब्जेक्ट है, पूरा मैथ सब्जेक्ट है, ये दो subject seventh eight nine tenth standard का पूरा कंप्लीट हो चुका है। हिस्ट्री, Geography, पॉलिटिकल साइंस जो है लगभग फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा वो भी कंप्लीट हो गया है। यानी कि जितने आपके एग्जाम में आने वाले हैं ऑलमोस्ट वो सब तो पहले से ही कंप्लीट हो चुका है। तो प्लीज़ प्लेलिस्ट को चेक करो, जितने भी वीडियोस है अच्छे से देखो, अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करो। एंड मैं चाहता हूँ कि यार आप लोग टॉपर बनो, बस यही दिल की तमन्ना है। टॉपर मार्क्स से तो बनना ही है, लेकिन यहाँ से भी टॉपर बनना है, ठीक है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए एग्जाम में मार्क्स बहुत अच्छे आ रहे हैं लेकिन यहाँ से कुछ नहीं है, ठीक है। रट्टा लगा के पास नहीं होना है। कंसेप्चुअल नॉलेज जो यहाँ पे मैं प्रोवाइड करता हूँ वो दिमाग में छपना चाहिए, हर एक का मीनिंग पता होना चाहिए। And that is the basic meaning of study. Study का मतलब यही होता है ना, पढ़ने के लिए पढ़ते हैं हम लोग, पास होने के लिए नहीं पढ़ते हैं, याद रखना, ठीक है। चलो शुरुआत करेंगे वीडियो की, लेकिन एक चीज मैं बोलूंगा, हमेशा जो बोलता हूं, J R talks and J R blogs हमारे दो और चैनल है यूट्यूब पे, बहुत अच्छे हैं। आप देख सकते हो जे आर टॉक्स खास करके कि आपको करियर गाइडेंस के लिए हेल्प हो जाएगा, क्योंकि ये जो फेज है आपका, इसमें आपको करियर भी चूज करना पड़ेगा आने वाले एक साल के अंदर, तो आपको देखना पड़ेगा वीडियो को, आपको हेल्पफुल हो जाएगा, तो please check it out. And साथ में आप मुझे कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहते हो, बातें करना चाहते हो, या फिर मेरे साथ इंस्टाग्राम पे लाइव टू लाइव कनेक्ट होना चाहते हो, तो मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर से फॉलो कर लेना। मेरा आईडी है राहुल जैस 23, एट द रेट लगा के सर्च मारोगे, या फिर लिंक में डिस्क्रिप्शन में होता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होता है, प्लीज़ एक बार चेक इट आउट, अच्छे से आपको पता चल जाएगा। मुझे फॉलो करके आप जरूर से इंटरेक्शन के लिए रेडी हो जाना, कभी भी हम लोग का इंटरेक्शन हो सकता है, ठीक है। और मुझे टैग भी करते रहना, आप जब स्टोरीज डालोगे पढ़ाई करते टाइम स्क्रीनशॉट लेके, तो मुझे टैग कर देना, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। देखो सबसे पहले हम क्या पढ़ने वाले हैं, सी वाटर। अब आप बोलोगे कि सर समुद्र के पानी में क्यों, के बारे में क्यों पढ़ना है? देखो हर एक का एक रीजन होता है, ऑब्वियसली हमको जानकारी लेना पड़ेगा कि समुद्र के बारे में या फिर समुद्र का जो पानी होता है, सी वाटर जो होता है, उसमें क्या क्या विशेषताएं होती है, क्या क्या प्रॉपर्टीज होती है। तो जनरली देर आर बहुत सारे प्रॉपर्टी होते हैं, generally there are so many properties, but according to your syllabus हम लोग बेसिकली तीन टाइप के प्रॉपर्टी डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला जो प्रॉपर्टी होता है कोई भी वाटर का, या फिर मैं सी वाटर की बात करूँ, वो होगा दोस्तों टेम्परेचर, कि उसका टेम्परेचर किस प्रकार जो है वो चेंज होता है।
ये हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या उसका टेम्परेचर होता है, कौन से कंडीशन में कैसा टेम्परेचर होता है और कहाँ कहाँ कैसा टेम्परेचर होता है, ये हम लोग डिस्कस कर लेंगे। फिर सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो मुझे लगती है वो है दोस्तों सी वाटर का सैलिनिटी। सैलिनिटी का मतलब क्या होता है दोस्तों, अगर आप जानते होंगे तो जो समुद्र का पानी होता है वो खारा होता है। खारा मतलब नमकीन। आप टेस्ट करके देखना एकदम मुंह कड़वा हो जाएगा आपका, क्योंकि उसमें इतना नमक होता है, इतना नमक होता है, और वो भी कौन सा नमक, आपके जो आप जो खाते हो ना वो नमक वहीं से आता है एक्चुअली। आपको पता होगा कि समुद्र के किनारे वगैरह आपने देखा होगा जहाँ पे सॉल्ट का एग्रीकल्चर होता है, यानी सॉल्ट जो है वो निकाला जाता है, तो ऐसे ऐसे बॉक्स शेप में आपने देखा होगा, ऐसे समुद्र के किनारे वगैरह ऐसे, या फिर ऐसा ऐसे बॉक्स शेप में ना बनाया रहता है, और इसमें ऐसा एक तरीके से बाउंड्री क्रिएट किया जाता है, ऐसा पूरा बाउंड्री क्रिएट किया जाता है, और इसमें पानी जो होता है वो ट्रैप हो जाता है, और पानी जब ट्रैप हो जाता है फिर धीरे धीरे गर्मी की वजह से, धूप की वजह से पानी सूख जाता है और सिर्फ सॉल्ट जो है इसमें बच जाता है। फिर वही सॉल्ट को उठाया जाता है, उसको फैक्ट्रीज भेजा जाता है, सॉल्ट की फैक्ट्रीज में भेजा जाता है, उसका प्यूरिफिकेशन होता है, उसमें जो केमिकल्स एंड टॉक्सिसिटी जो होती है वो निकाला जाता है, जहरीलापन निकाला जाता है, उसमें आयोडीन मिलाया जाता है एंड सो मेनी मिनरल्स मिलाए जाते हैं, एंड उसके बाद पैकेट में पैक करके हमारे मार्केट्स में बेचा जाता है, और वही हम लोग खाना बनाने के लिए यूज करते हैं। करेक्ट है, ये तो आपको पता होगा। लेकिन आपको एक चीज बता दूं कि जो सैलिनिटी का मतलब है, सैलिनिटी का मतलब तो वही है खारापन, लेकिन आपको एक चीज जान के हैरानी होगी कि हर समुंदर का जो खारापन होता है यानी सैलिनिटी जो होता है वो अलग अलग होता है, है कि नहीं? या शायद आपको पता होगा तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन बहुत कम लोग जानते होंगे, क्योंकि अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे बात करूं, बहुत सारे ऐसे समुंदर है जहां पे एकदम कम सैलिनिटी होता है, और एक समुंदर ऐसा है जिसके अंदर बहुत ज्यादा सैलिनिटी है, और इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं हमेशा देता हूं वो है डेड सी। नाम में ही देखो डेड सी है, मरा हुआ समुंदर। <laughs> नाम का मतलब तो यही है ना, डेड मतलब मरा हुआ, सी मतलब समुंदर, तो मरा हुआ समुंदर। मरा हुआ समुंदर इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें कोई भी मछलियां या फिर कोई भी ऐसे प्लांट्स वगैरह ग्रो नहीं करते। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इतना नमक है, इतना सॉल्ट है, इतना सैलिनिटी इसका हाई है कि कोई इसमें सर्वाइव नहीं कर सकता। और प्लस पॉइंट ये है ना, मजे की बात बताऊं कि यार इसके वजह से क्या हो गया ना, उसका वहां पे अगर कोई भी चीज उसके ऊपर फेंक दो ना तो डूबेगी नहीं, क्योंकि उसका क्या हो गया, एक तरीके से डेंसिटी काफी ज्यादा अच्छा हो गया, ठीक है। तो ये एक फन फैक्ट है, आप एक तरीके से मैं बता सकता हूँ, कोई भी चीज़ उसमें डूबेगा नहीं, यानी कि आप समुद्र के अंदर जाओगे तो आप डूब जाते हैं ना बेसिकली, लेकिन उसके अंदर नहीं डूबोगे। क्यों? क्योंकि उसका आपने नमक बहुत ज़्यादा है, इसके वजह से उसका डेंसिटी भी क्या हो गया है दोस्तों, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। चलिए शुरुआत करें। हाँ चलिए शुरुआत करते हैं। देखो हाँ एक और चीज, माफ कीजिएगा मुझे, माफ करना, तीसरा मैंने लिखा नहीं, तो दो हो गए। और तीसरा जो है यहाँ पे जो कि मैं आपको बताने वाला हूं, तो टेम्परेचर हो गया, सैलिनिटी हो गया, और तीसरा चीज जो है वो डेंसिटी। ऑब्वियसली डेंसिटी जो है मैं आपको बता ही रहा था, लेकिन मैंने लिखा नहीं। तो ये तीन चीज होते हैं, टेम्परेचर, सैलिनिटी और density. These are the three properties which we are going to discuss in this particular chapter. But in today's lecture, आज के लेक्चर में सिर्फ और सिर्फ हम डिस्कस करेंगे टेम्परेचर के बारे में, फिर धीरे धीरे सैलिनिटी पे आएंगे, फिर डेंसिटी पे आएंगे। तो आपको चिंता नहीं करना, हमारा पैटर्न तो आपको पता है, आराम आराम से जाना है, लेकिन अच्छे से जाना है, कंसेप्चुअल नॉलेज पढ़ा के जाना है, ठीक है। तो टेम्परेचर पे हम लोग अच्छे से जाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि टेम्परेचर का क्या रोल है। अगर आप एक चीज नोटिस करोगे तो समुंदर के पानी में कभी आप पैर रखना या फिर हाथ डालना, आपको कभी-कभी बहुत ठंडा लगेगा, कभी-कभी बहुत ज़्यादा गर्म भी लगेगा। तो इसके पीछे रीज़न ये है, सिंपल सी बात है कि हर जगह जो समुंदर का पानी होगा, अलग-अलग समुंदर का जो पानी होगा उसका जो टेम्परेचर होगा, it goes on changing and changing and changing, यानी कि हर जगह का जो टेम्परेचर होता है वो अलग-अलग होता है। और temperature is one of the major property, ठीक है ना। हेडिंग में डाल देता हूँ सबसे पहले, क्योंकि आज हम लोग टेम्परेचर ही डिस्कस करने वाले हैं पूरा। तो टेम्परेचर का बड़ा सा हेडिंग डाल दिया। और टेम्परेचर की बात करो, it is one of the major property of sea water. Sea water का सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी एक तरीके से बोल सकते हो। और कभी भी जो टेम्परेचर होता है वो हम लोग सरफेस के हिसाब से देते हैं, यानी कि समुद्र का जो ऊपर का जो लेयर का पानी है उसका टेम्परेचर कितना है वो हम लोग देख सकते हैं। और एक और चीज़ है कि समुद्र अगर है तो समुद्र के ऊपर का जो लेयर है, मतलब ऊपर जो पानी हमें दिखता है उसका जो टेम्परेचर होगा, और, और कहीं पे आप मिडल में समुद्र में चले जाओ उसका जो टेम्परेचर होगा, और कहीं पे आप एकदम डेप्थ में चले जाओ, गहराई में चले जाओ, उसका जो टेम्परेचर होगा वो हो सकता है तीनों का तीनों का टेम्परेचर अलग अलग जगह पे अलग अलग हो। तो ये एक फन फैक्ट है, आप बोल सकते हो। ऊपर के लेयर के अलग, क्योंकि वो डायरेक्ट सन के कॉन्टैक्ट में आ रहे तो हो सकता है वो थोड़ा गर्म हो, थोड़े मिडल में जाओगे तो हो सकता है थोड़ा ठंडा हो, एकदम नीचे जाओगे तो हो सकता है और ज्यादा ठंडा हो, ये भी आपको देखने मिल जाता है। तो जनरली अगर हम बात करें लैटिट्यूडनली, अगर हम बात करें, जैसे कि आपको पता है कि हमारा एक गोल सा पृथ्वी है, ठीक है ना। पृथ्वी गोल तो नहीं होता, जियोइड शेप का होता है, लेकिन हम लोग गोल मानते हैं पृथ्वी को। तो आपको पता है बीच में एक इक्वेटर का लाइन होता है, ठीक है ना। और आपको ये भी पता होगा लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड्स, तो इस प्रकार से लैटिट्यूड्स भी होते हैं, ठीक है ना। ये सबसे बड़ा वाला जो है लाइन, मोटा वाला लाइन, इसको मैं इक्वेटर मान लेता हूँ। फिर इस प्रकार जो लाइन्स होते हैं हॉरिजॉन्टल जिसको बोलते हैं, इसको लैटिट्यूड्स बोलते हैं। ये पूरा फैला रहता है, आपको पता है ना, लैटिट्यूड्स का लाइन है। और जो लंबा लंबा लाइन होता है, ठीक है ना, इस प्रकार से ये बीच में होगा इक्वेटर आपका पहले तो, ठीक है ना, एक बीच का लाइन ले लो और ये वाला, तो इस प्रकार होता है। तो बेसिकली अगर आपका जो समुंदर है ये इक्वेटर के अगर आसपास हो रहा होगा तो वहां का जो टेम्परेचर होगा वो थोड़ा सा ज्यादा होगा, क्योंकि आपको मैंने एक चीज बताया था कि इक्वेटर के आसपास जो सन है वो परपेंडिकुलर पड़ता है, एंड because of that वहां पे गर्मी ज्यादा होती है। तो ऑब्वियसली वहां पे अगर कोई समुंदर है, इसके आसपास, इसके आसपास कोई समुंदर है, तो वहां का जो पानी का टेम्परेचर होगा वो थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है। वही अगर आप एक मीडियम लेवल पे आ जाओ, यानी कि एक इक्वेटर के आसपास थे तो टेम्परेचर ज्यादा था, लेकिन आप मीडियम लेवल पे आओगे तो टेम्परेचर थोड़ा सा आपको कम देखने मिलेगा। लेकिन आप एकदम लास्ट के लेवल पे चले गए तो आपको पता है ये जो एरिया होता है, ये जो इतना पोर्शन है ना, और ये नीचे वाला इतना पोर्शन है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉर्थ पोल, और ये हो गया साउथ पोल। तो आपको पता है नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे क्या है, आर्कटिक एंड अंटार्कटिका, ठीक है ना। आर्कटिक सर्कल है ऊपर, नीचे अंटार्कटिका है। तो ये पूरा क्या है, बर्फ ही बर्फ है पूरा, यानी कि पूरा ग्लेशियर्स है, बर्फ है, पूरा बर्फ का एक तरीके से पूरा पैक है ये, नॉर्थ पोल भी और साउथ पोल भी। तो ऑब्वियसली सीधी सी बात है कि जब वहां पे बर्फ होगा, इतनी ठंडी होगी, तो यहाँ के अगर समुद्र कुछ होंगे, जैसे आपको पता है ना, इधर पे आर्कटिक है, इधर अंटार्कटिक है, ठीक है, तो वहाँ का जो समुंदर होगा या फिर वहाँ पे जो पानी होगा तो क्या होगा, वो बहुत ठंडा होगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, इक्वेटर के नजदीक में जो पानी का टेम्परेचर है वो हाई होता है, उसके बाद धीरे धीरे कम होता है, उसके बाद धीरे धीरे और ज्यादा कम हो जाता है, और ये बहुत ही अच्छा फैक्ट है। ठीक है, तो नॉर्मली एक एवरेज टेम्परेचर इक्वेटर एरिया के हिसाब से अगर हम बात करें तो वो लगभग पच्चीस डिग्री माना जाता है। मतलब इक्वेटर के आसपास लगभग पच्चीस डिग्री के सेल्सियस के आसपास जो है, इक्वेटर के आसपास जो है पानी का टेम्परेचर माना जाता है। और सोलह डिग्री यानी कि जैसे आप थोड़ा और मिडल लेवल पे जाओगे, जिसको मिड लैटिट्यूडनल रीजन बोलते हैं, तो वो लगभग सोलह डिग्री हो जाता है। यानी कि क्या हो गया, टेम्परेचर थोड़ा सा ड्रॉप हो गया, कम हो गया ना। जैसे मैंने बताया यहाँ पे आप रहोगे, इस साइड रहोगे तो ज्यादा टेम्परेचर रहेगा, तो कितना रहेगा, पच्चीस रहेगा। लेकिन जैसे जैसे आप थोड़ा सा और मीडियम मीडियम लेवल तक जाओगे, मिडल तक जाओगे, तो टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो टेम्परेचर कितना कम हो गया, सोलह डिग्री पे आ गया। तो ये कहाँ पे रहेगा, मिडल लेयर पे रहेगा, जिसको हम लोग मिड लैटिट्यूडिनल रीजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिड लैटिट्यूडिनल रीजन बोलते हैं। और उसके बाद आप थोड़ा और ऊपर की तरफ चले जाओ, यहाँ पे क्या क्या आ जाता है, पोल्स आ जाते हैं, तो वहां पे टेम्परेचर एकदम सडन ड्रॉप हो जाता है और नीचे गिर जाएगा, क्योंकि वहां पे पूरा बर्फ का इलाका हो गया। तो वहां पे जो टेम्परेचर होता है वो हो जाता है लगभग दो डिग्री सेल्सियस। कितना कम हो गया देखो, पच्चीस से सोलह पे आया, सोलह से दो आया, यानी कि यहां तक जब पहुंचेंगे, यहाँ पे जो पानी रहेगा, समंदर रहेगा, सी वाटर रहेगा, वहां का टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा कम रहेगा, पोल्स रीजन में बहुत कम रहता है। तो ये एक फन फैक्ट है और एक तरीके से हम जानकारी के लिए ये चीज समझ सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया। लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे फैक्टर्स है जो उसके टेम्परेचर को इफेक्ट करते हैं, जैसे कि कभी-कभी साइक्लोन्स आ गया, कभी रेनफॉल आ गया, फिर कभी एक तरीके से समुद्र की लहरें जिसको सी वेव्स हम लोग कहते हैं, ठीक है ना, और फिर पानी का सैलिनिटी कितना है, ठीक है ना, पानी का कितना सैलिनिटी है, ज़्यादा सॉल्ट है कि कम सॉल्ट है उस पानी के अंदर, वो हो गया। फिर कन्वेक्शनल करंट्स होते हैं, आपको पता था कन्वेक्शनल रेनफॉल होता है तो कन्वेक्शनल करंट्स भी होते हैं, ठीक है ना, वार्म ओशन करंट होता है, कोल्ड ओशन करंट होता है। तो ये इतने सारे फैक्टर भी कंसीडर किया जाता है अगर हमें किसी भी समुद्र का यानी सी वाटर का अगर हमें टेम्परेचर निकालना है तो। तो there are so many factors which we have to considered, we have to consider in order to measure the temperature of that particular zone और we can say that particular sea water. तो ये हम लोग बोल सकते हैं। समझ में आ रहा है, इतने सारे फैक्टर्स है। तो नॉर्मली सवाल आपको कोई पूछ सकता है कि क्या क्या फैक्टर्स है, तो आप बोल सकते हैं there are so many factors. Rainfall हो सकता है, सी वेव हो सकते हैं फैक्टर्स, ओशनिक करंट्स फैक्टर हो सकते हैं, cold ocean current, warm ocean current हो सकता है, सैलिनिटी एक तरीके से फैक्टर हो सकता है। तो there are so many factors, ये आप डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। और ये रीजन्स में क्या होता है, जहां पे कोल्ड ओशन करंट फ्लो होता है, जैसे कि आप जानते हैं कि कोल्ड जगह जहां पे होता है वहां पे थोड़ा सा कोल्ड ओशनिक करंट फ्लो होते हैं, तो वहां का टेम्परेचर ऑब्वियसली क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। तो यानी सीधी सी बात है, जहां पे ठंडी हवाएं चलती है, जहां पे ठंडी हवाएं चलती है जिसको हम लोग कोल्ड ओशन करंट्स बोलते हैं, तो वहां का टेम्परेचर क्या होगा, लो होगा। एंड जहां पे वार्म ओशन करंट चलता है, जहां पे गरम गरम हवाएं चलती है, जिसको हम लोग गरम तो नॉर्मली इतना नहीं बोला जाता है, लेकिन वार्म ओशन करंट बोला जाता है, तो जहां पे वार्म ओशन करंट मूव होता है तो वहां पे टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी टेम्परेचर उधर का क्या होगा, हाई होगा। तो ये हम लोग अनुमान लगा सकते हैं और बता सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही ईजिली अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें नॉर्मली, तो आपको पता है कि कभी-कभी सन रेज का भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है एक, अ, टेम्परेचर के ऊपर। तो टेम्परेचर जब सन एकदम परपेंडिकुलर पड़ रहा है सी वेव्स के ऊपर, सी वाटर के ऊपर जब पड़ रहा है, तो हो सकता है वो टाइम पे जो टेम्परेचर होगा वो थोड़ा सा सी, जो सी का जो सरफेस होता है यानी अपर का जो ऊपर का जो लेयर होता है उसके ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। लेकिन जैसे जैसे हम लोग एक सर्टन डेप्थ के अंदर जाएंगे, यानी कि ऊपर था टेम्परेचर ज़्यादा था बिकॉज सन का रेज जो है परपेंडिकुलर पड़ रहा था, लेकिन जैसे जैसे हम लोग थोड़ा सा अंदर चले गए, डेप्थ के अंदर जाते गए, तो हो सकता है टेम्परेचर जो है वो ड्रॉप होने लगता है और धीरे धीरे टेम्परेचर जो है वो कम हो जाता है। और साथ ही में जो इंटेंसिटी होती है जो सन रेज की, वो भी धीरे धीरे डिक्रीज हो जाती है ना, क्योंकि जो सन का लाइट समुद्र के ऊपर पड़ रहा है वो कितनी गहराई तक जाएगा, कुछ ही गहराई तक जाएगा ना। समझ लो 200 मीटर लंबा समुद्र है, यानी कि समुद्र की जो गहराई है समझ लो ये आपका समुद्र का ऊपर का लेयर है, ठीक है ना, और समुद्र की जो टॉप गहराई है, एकदम नीचे तक की गहराई है, वो समझ लो है 200 मीटर। तो हो सकता है कि जो सन रेज है, ये जो सन है आपका, ये जो सन रेज सूर्य की किरणें जो है वो एक एक गहराई तक ही जा पाए, इतनी गहराई तक ही जा पाए। समझ लो ये कितना है, 50 मीटर है, तो 50 मीटर की गहराई तक जा पाए, उसके आगे का जो 150 मीटर बचा हुआ है उसकी गहराई तक नहीं पहुंच पा रहा है सन रे। तो जब उस गहराई तक सन रे नहीं पहुंच पा रहा है, यानी कि जो टेम्परेचर होगा वो इस रीजन में जहां पे सन रेज नहीं पहुंच पा रहा है, तो वहां पे टेम्परेचर क्या होगा, ऑब्वियसली लो होगा, बहुत ही ज्यादा कम होगा। एंड जहां पे सीधा सीधा सन का जो रेस पड़ रहा है समुद्र के लेयर के ऊपर, लहरों के ऊपर, तो वहां पे टेम्परेचर क्या होगा, थोड़ा सा हाई होगा, ये भी हम लोग बोल सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो लगभग टेम्परेचर जो है डिक्रीज होने लगता है 2000 मीटर की गहराई तक, ठीक है ना। और जैसे ही 2000 मीटर क्रॉस हो जाता है, जो टेम्परेचर होता है सी वाटर का वो यूनिफॉर्म भी होता है, यानी कि ये तो मैंने टू हंड्रेड मीटर लिखा है, लेकिन एक्चुअल में जो गहराई होती है वो दो दो हज़ार मीटर, तीन तीन हज़ार मीटर भी होती है। तो हम सिलेबस के अकॉर्डिंगली अगर बात करूँ तो अगर आप दो हज़ार मीटर तक जाओगे तो टेम्परेचर आपको वैरी कर सकता है, लेकिन 2000 मीटर की गहराई के बाद आपका जो टेम्परेचर हो जाएगा वो यूनिफॉर्म हो जाएगा, यानी कांस्टेंट हो जाएगा, चेंज नहीं होता है 2000 मीटर के बाद, ठीक है ना। और लगभग 4 डिग्री सेल्सियस हो जाता है, 4 डिग्री सेल्सियस आपको हर जगह मिलता है, 4 डिग्री सेल्सियस एवरीवेयर। इसीलिए हम बोल सकते हैं कि 4 डिग्री सेल्सियस होने की वजह से हर जगह रहेगा तो ये बर्फ नहीं बनता है। ऊपर का पानी आपका बर्फ बन जाता है, जैसे आपने देखा होगा कहाँ कहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो ऊपर का जो पानी का जो लेयर होता है कभी कभी वो थोड़ा सा एकदम बर्फ जैसा एक लेयर आ जाता है उसके ऊपर, लेकिन नीचे आप जाओगे तो 4 डिग्री सेल्सियस में बर्फ नहीं जमता है, ठीक है ना। Anomalous behaviour of water, eight standard science का सब्जेक्ट याद होगा, 4 डिग्री सेल्सियस में बर्फ नहीं बनता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। इसीलिए जो पानी एकदम ज़्यादा गहराई पे होता है ना वो कभी भी जमता नहीं है, चाहे टेम्परेचर एकदम कम क्यों ना हो जाए, 4 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। और जो टेम्परेचर होता है सी वाटर का वो धीरे धीरे चेंज भी होता है, कभी कभी बहुत रैपिडली भी बहुत ज़्यादा अच्छे से चेंज हो जाता है। और इक्वेटोरियल एरियाज पे खासकर हमने देखा है, ये जो एरिया होता है ना इक्वेटर वाला एरिया, यहाँ पे अगर कोई समुद्र है तो वहाँ पे अक्सर बहुत ज़्यादा रैपिडली चेंजेस हमें देखने मिलता है। और पोलार एरियाज में भी आपको डिफरेंस देखने मिल जाएगा, हो सकता है नॉर्थ पोल के आसपास आपको कुछ अलग देखने मिल जाए, साउथ पोल के आसपास कुछ अलग देखने मिल जाए, यानी कि दोनों में टेम्परेचर का बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। और ओपन जो सी होते हैं, कुछ कुछ समुद्र खुले हुए होते हैं पूरा, और कुछ थोड़े से पैक टाइप होते हैं, ठीक है ना, आजू बाजू से जमीन भी होती है, तो वो जो टाइप होते हैं तो उसमें भी डिफरेंस आ जाता है। ओपन टाइप में नॉर्मली क्या हो जाता है, टेम्परेचर आपको जो है वो थोड़ा सा जो है वो देख देखने मिल जाता है और जो थोड़ा सा पैक जो होते हैं ना उसमें थोड़ा सा कम देखने मिल जाता है, ठीक है, क्योंकि उसमें सैलिनिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो सैलिनिटी का क्या कंसेप्ट है वो हमारे अगले लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि सैलिनिटी की वजह से यानी खारापन की वजह से, पानी अगर बहुत ज़्यादा खारा है, इसमें सॉल्ट बहुत ज़्यादा है, तो उसके वजह से क्या टेम्परेचर में फर्क आता है या फिर क्या नहीं आता है, वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो जो लैंड लॉक सी होते हैं यानी कि जो थोड़ा सा आसपास के घिरे हुए सी होते हैं ना, यानी कि जहाँ पे ज़मीन वगैरह ज़्यादा होती है और समुद्र बीचों बीच है, तो वो टाइप में थोड़ा सा टेम्परेचर ज़्यादा हो सकता है क्योंकि वहाँ पे उसको ओपननेस नहीं मिल रहा है। लेकिन जब खुला समुद्र है, एकदम बड़ा समुद्र है, खुला समुद्र है, आसपास ज़मीन नहीं है, तो वो थोड़ा सा ठंडा हो सकता है, उसका टेम्परेचर लो हो सकता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बस इसी के साथ आज का लेक्चर मैं समाप्त करता हूँ दोस्तों, क्योंकि अगला जो टॉपिक है वो मैं लेके आऊंगा सैलिनिटी के ऊपर, किस प्रकार सैलिनिटी हमारा बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है to determine the property of sea water and also we can say the temperature के ऊपर कैसे वो डिपेंड करता है। ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में, यानी कि अगला लेक्चर, लेक्चर नंबर टू मैं आपके लिए फटाफट से लेकर आ जाऊंगा और उसमें हम बाकी की चीजें डिस्कस करेंगे। तो इसी के साथ हमारा ये जो आज का वीडियो है ये समाप्त होता है और आप लोग को मुझे कमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना है और अपने सारे फ्रेंड्स एंड दोस्तों को, रिलेटिव्स को शेयर करो, बताओ कि कितना बेहतरीन लेक्चर है ये, जिसमें हमने कितनी सारी चीजें आज सीखी हमने ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि लोग बस रट्टा लगा के पासिंग मार्क्स लेके आ जाते हैं, लेकिन पासिंग मार्क्स लाना इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसा मैंने स्टार्टिंग में भी बोला कि हमारा मेन नॉलेज है, हमारा मेन चैनल का मकसद क्या है यार, आपको कंसेप्चुअल नॉलेज प्रोवाइड करना, ताकि अगर आपने याद किया भी नहीं होगा इस टॉपिक को तो भी आप अपने मन से आंसर लिख के आओगे, क्योंकि यहाँ पे आपके नॉलेज आ चुका होगा आज के इस वीडियो देखने के बाद, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। पसंद आया लाइक कर देना, शेयर जरूर से करना, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.